मैं स्वागत कर रहा हूं मेरे इस नए वीडियो के साथ, जहां हम बात करेंगे धनु लगन वालों के लिए अप्रैल का जो महीना आ रहा है ये किस प्रकार से बीतने वाला है, कौन-कौन से चेंजेस आपको इस मंथ में देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे आप ये चार्ट देख पा रहे हैं, इसी प्रकार से आपको ग्रहों की जो स्थितियां हैं अपने चार्ट में देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले हम आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं गोचरीय स्थितियों की, उसके बाद देखेंगे इस प्लेसमेंट का आपको क्या रिजल्ट मिल सकता है। तो देखिए, सबसे पहले सूर्य की जहां तक बात करें, सूर्य तेरह अप्रैल तक मीन राशि में रहेंगे, इसके बाद इनका गोचर मेष राशि में होगा। बुध का गोचर मीन राशि में होगा और दो अप्रैल से पच्चीस अप्रैल तक ये मेष से मीन में वक्री भी रहेंगे। शुक्र मीन राशि में रहेंगे और चौबीस अप्रैल से मेष राशि में प्रवेश करेंगे। इसके अलावा मंगल कुंभ राशि में गोचर करेंगे, तेईस अप्रैल से ये मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। गुरु का गोचर मेष में और शनि का गोचर कुंभ में होगा। इसके अलावा चंद्रमा एक अप्रैल को धनु राशि में रहेंगे, Rahu मीन में और Ketu कन्या राशि में गोचर करेंगे। तो ये गोचरीय स्थितियां हैं जिनको देखना हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है जब भी हम इस प्रकार से गोचरीय स्थितियों की बात कर रहे होते हैं। अब सबसे पहले देखेंगे लग्नेश को। लग्नेश आपके बृहस्पति हैं और बृहस्पति आपके फोर्थ हाउस के भी स्वामी हैं। अब बृहस्पति का जो गोचर हो रहा है पंचम भाव में मेष राशि में हो रहा है और इस महीने तक सिर्फ बृहस्पति मेष राशि में है, इसके बाद वो अगले महीने से आपके छठे भाव में चले जाएंगे। छठे भाव में जो इनका गोचर होगा, इसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, वो वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, गुरु जो है आपके लग्नेश और चतुर्थेश होकर जब इस प्रकार से स्थित होते हैं तो संतान वगैरह या आपकी खुद की एजुकेशन, आपके डिसीजन मेकिंग, ये काफी प्रॉपर होती है। इन सब में आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। साथ ही साथ गुरु आपको उच्च शिक्षा का भी अच्छा आशीर्वाद यहाँ से दे रहे हैं। तो लगभग ये महीना आपके पास है, कुछ भी अगर आप ऐसा कर रहे हैं जहां पे आप कोई नॉलेज ग्रहण कर रहे हैं, एजुकेशन ग्रहण कर रहे हैं या अपनी क्वालिटीज को, अपनी क्षमताओं को बढ़ा रहे हैं। साथ ही जो लोग धनु लगन वाले शेयर बाजार वगैरह से जुड़े हुए हैं उन लोगों को काफी फायदा होगा। साथ ही साथ आपके पास जो मनी फ्लो है काफी बढ़ेगा। अब गुरु का हम अगर एस्पेक्ट को देखेंगे तो गुरु का एस्पेक्ट है आपके नाइन्थ हाउस पे। नाइन्थ हाउस पे इनका एस्पेक्ट होने की वजह से यहाँ आपको उच्च शिक्षा से रिलेटेड काफी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। गुरु का एस्पेक्ट नाइन्थ हाउस पर होने से हाँ, यहाँ पर आपको कोई विदेश यात्रा हो सकती है, लंबी दूरी की यात्रा या विदेश यात्रा के चांसेस हैं अपने स्टडी पर्पज के लिए। आ, साथ ही साथ आपको अपने गुरुजनों से सहयोग मिलेगा, पिता से अच्छा सहयोग मिलेगा और आप आध्यात्म में भी उतना ही ज्यादा रुचि रख पाएंगे जितना आप किसी चीज को सीखने या किसी विषय में रख रहे हैं। तो गुरु का जो आशीर्वाद है आपको नाइन्थ हाउस पर दृष्टि होने से नाइन्थ हाउस से जुड़े सभी कार्यों में प्राप्त हो रहा है। उसके बाद गुरु देख रहे हैं आपके ग्यारहवें भाव को। ग्यारहवें भाव पर जब इस प्रकार से गुरु पूर्ण दृष्टि डालते हैं तो यहाँ हमारे पास नए इनकम सोर्सेज क्रिएट होते हैं। हमारा जो नेटवर्क सर्कल है, हमारा जो फ्रेंड सर्कल है, वो हमारा साथ देता है। साथ ही आपको अपने बड़े भाई से कुछ लाभ मिल सकता है। गुरु का एस्पेक्ट इस प्रकार से लाभ स्थान पर होने की वजह से एक बात यह भी है कि आप अपने धन को बहुत अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो गुरु का एस्पेक्ट है आपके लगन पे है। लगन पे एस्पेक्ट होने की वजह से आप निश्चित रूप से आप अपने आप को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में फील कर पाएंगे। साथ ही साथ आपकी प्रॉपर डिसीजन मेकिंग और, और सारी जो हमें देखने को मिलता है कॉन्फिडेंस वगैरह या हमारी जो पर्सनैलिटी है प्रॉपर मेकिंग उसमें होगी। तो ऐसे में यहाँ पर गुरु का जो प्रभाव है, गुरु लगन को जब इस प्रकार से देख रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बनाते हैं, आपको हर प्रकार की कंडीशन या परिस्थिति को झेलने के लिए रेडी रखते हैं। तो ऐसे में आप बहुत ही प्रॉपरली आगे बढ़ पाएंगे इस स्थिति में। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ शनि को। शनि आपके दूसरे भाव के स्वामी हैं और तीसरे के भी स्वामी हैं। शनि का गोचर फिलहाल तीसरे भाव में है और शनि कुंभ राशि में है और इनका जो युति है इस बार मंगल के साथ है इस मंथ में। तो देखा जाए तो तीसरे भाव का शनि है, आपको काफी हार्डवर्क करने के लिए प्रेरित करेगा और जो आपकी लाइफ में ऐसे अभी तक लग रहा था कि बहुत सारी चीजें हैं जिसमें अभी भी रुकावट आ रही है या आप बहुत मेहनत कर रहे हैं इसके बावजूद भी चीजें आगे नहीं चल रही हैं, कुछ भी आगे नहीं बढ़ रहा और एक पॉजिटिविटी नहीं आ पा रही है। तो अब आप देखिए यहाँ मंगल का ट्रांजिट साथ है और मंगल के ट्रांजिट के साथ होने की वजह से ये भाव अभी काफ़ी ज़्यादा एक्टिवेटेड है ऑलरेडी। तो ऐसे में आप कोई भी प्रयास कर सकते हैं, कोई भी आप हार्डवर्क करना चाहें कर सकते हैं। इस मंथ में आप कोई भी रिस्क लेना चाहें ले सकते हैं। साथ ही साथ ये स्थिति आपको आपके भाइयों से थोड़ा सा मनमुटाव करवा सकती है। शनि का यहाँ होना निश्चित रूप से अभी भी आपकी जो जिम्मेदारियां बनती हैं, जो रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती हैं, उनके प्रति आपको काफ़ी अलर्ट करेगी। साथ ही साथ यहाँ पर प्रॉपर डिसीजन मेकिंग इस मंथ में आपको सामने आएगी। इसके साथ ही शनि का अगर हम एस्पेक्ट देखेंगे तो शनि आपके पंचम भाव को देख रहे हैं। पंचम भाव पर इनकी दृष्टि होने की वजह से आपको एजुकेशन में, आपको संतान पक्ष को लेके काफी ज्यादा अलर्ट करते हैं और आप जो भी इनसे रिलेटेड जिम्मेदारियां बनती हैं उनको प्रॉपरली निभा पाएंगे। शनि का एस्पेक्ट आपके नाइन्थ हाउस पर है। नाइन्थ हाउस पर एस्पेक्ट होने की वजह से इस समय आपको अपने लंबी दूरी की यात्राओं से काफी फायदा हो सकता है, आध्यात्म में काफी रुचि हो सकती है। इसके अलावा उच्च शिक्षा में सबसे ज्यादा इसका आपको लाभ मिलेगा और आपको थोड़ा हार्डवर्क करना पड़ेगा अपने भाग्य का पूर्ण लाभ पाने के लिए। हालांकि यहाँ गुरु का एस्पेक्ट भी है तो आपको उतना ज्यादा हार्डवर्क करने की जरूरत अभी भी नहीं है। उसके बाद शनि यहाँ से देख रहे हैं आपके बारहवें भाव को। बारहवें भाव पर जब शनि इस प्रकार से एस्पेक्ट डालते हैं तो ऐसे में विदेश में सेटल्ड लोग या फिर आप विदेश जाना चाहते हैं तो एक अच्छी स्थिति क्रिएट होती है। साथ ही साथ आपको इस समय विदेश से कोई बड़ा फायदा या इनकम हो सकती है। इसके अलावा शनि इस प्रकार की जब दृष्टि डालते हैं बारहवें भाव पे तो ऐसे में थोड़ा सा आपको नींद में डिस्टर्बेंस आ सकता है। ऐसा हो सकता है कि आप नाइट में बहुत लेट लेट तक मेहनत कर रहे हैं, उसके बाद सो रहे हैं। और शनि का आपके बारहवें भाव पर एस्पेक्ट होने की वजह से कुछ हद तक यहाँ पर आपको अपने जीवन साथी के साथ थोड़ा बहुत मनमुटाव होने के चांसेस हैं।
इसके बाद अब हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे मंगल के बारे में। मंगल आपके बारहवें घर और पांचवें घर के स्वामी बनते हैं। मंगल का गोचर अगर आप लोग देखेंगे तो मंगल का गोचर क्योंकि कुंभ राशि में ही है और तेईस अप्रैल से ये मीन में भी प्रवेश करेंगे। तो जैसे कि अभी मैंने बोला मंगल की अभी बात की शनि के साथ ही, तो देखिए शनि और मंगल का युति है और मंगल तीसरे में है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हार्डवर्क करना ये आपके लिए अच्छा हो जाएगा, आपके लिए इजी हो जाएगा। साथ ही साथ जो भी आप हार्डवर्क करेंगे, जितना भी आप मेहनत करेंगे, वो सारी की सारी आपके काम में आएगी। इसके अलावा ये चार्ट में आपके शनि और मंगल का युति बन रहा है, तो जो भी लोग कंस्ट्रक्शन के फील्ड से जुड़े हैं, जो भी लोग अपनी क्वालिटीज़ को बहुत ज़्यादा उभारना चाहते हैं, अपने आप को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति है। साथ ही मंगल का यहाँ युति करना ये दिखाता है कि जातक इस समय कोई ना कोई बड़ी रिस्क ले सकता है, वो धन के मामले में या हार्डवर्क के मामले में, तो इस समय आप इन सब पे विचार कर सकते हैं। साथ ही मंगल बारहवें भाव के स्वामी, बारहवें भाव के स्वामी होने की वजह से आपकी लंबी दूरी की यात्राएं, विदेश यात्राएं या शॉर्ट जो टूर आप करेंगे उनसे आपको काफी फायदा मिलेगा। इसके बाद मंगल का प्रवेश होगा आपके फोर्थ हाउस में। फोर्थ हाउस में मंगल का प्रवेश थोड़ा सा आपको डिस्टर्ब कर देगा। यहाँ पर यहाँ पर अपनी फैमिली के प्रति बहुत ज़्यादा आप गुस्सैल स्वभाव से हो जाएंगे, तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा अपनी फैमिली के साथ अच्छे रिलेशंस आप रखें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि मंगल का यहाँ आना वैसे अगर देखा जाए तो अच्छी स्थिति नहीं माना जाएगा और ये आपकी मैरिड लाइफ और डोमेस्टिक लाइफ में काफ़ी सारे इश्यूज क्रिएट कर सकता है। लेकिन मंगल का यहाँ राशि परिवर्तन करके यहाँ पर आपके फोर्थ हाउस में प्रवेश करना, ये आपके लिए अगर विदेश में रह रहे हैं तो एक अच्छी स्थिति को क्रिएट करेगा। साथ ही साथ घर परिवार के लिए कोई बड़ा खर्चा या जमीन जायदाद के लिए कोई बड़ा खर्चा इस समय आपका हो सकता है। इसके बाद हम देखेंगे शुक्र को। शुक्र आपके छठे और ग्यारहवें घर के स्वामी बनते हैं। शुक्र का गोचर अगर हम देखेंगे तो फोर्थ हाउस में शुक्र ट्रांजिट कर रहे हैं मीन राशि में। मीन राशि में इनका ट्रांजिट बेहद खास होने वाला है। यहाँ पर देखिए मीन राशि में जब तक शुक्र हैं तो अगर आपका पुरुष का चार्ट हो तो ऐसे में आपका जीवन साथी से मनमुटाव रह सकता है। जीवन साथी इवन आपके साथ थोड़ी बहुत चीटिंग कर सकता है, आप किसी और रिलेशनशिप में जा सकते हो। इसके अलावा आप अपने घर का अच्छा सुख देखेंगे। घर परिवार के मामलों में हमेशा यहाँ शुक्र सपोर्ट करेगा और शुक्र क्योंकि बुध और Rahu के साथ भी है, ऐसे में आपको घर परिवार से रिलेटेड कोई बड़ा डिसीजन लेना है, कोई बड़ा ऐसा काम करना है, महत्वपूर्ण काम करना है, तो आप उसके लिए अभी से प्लान कर सकते हो। यहाँ पे देखिए अगर देखा जाए तो शुक्र क्योंकि उच्च की स्थिति में है, ऐसे में धन और लग्जरी का जो आनंद है इस समय आप ले पाएंगे। शुक्र का एस्पेक्ट आपके टेंथ हाउस पर है। अगर आपका शुक्र से रिलेटेड कोई बिजनेस या प्रोफेशन है तो उसमें एक अच्छी स्थिति आपको देखने को मिलेगी। आप अपने अकॉर्डिंग काम करवाएंगे और अच्छी सफलता प्राप्त कर पाएंगे। उसके बाद शुक्र यहाँ से राशि परिवर्तन कर लेंगे और शुक्र का राशि परिवर्तन देखिए लगभग हम अगर देखें तो 24 अप्रैल से होगा।
24 अप्रैल से यहाँ पर एक खास युति बन रही है, गुरु और शुक्र की युति। गुरु और शुक्र की ये जो युति बन रही है ये आपके लिए बेहद खास होने वाली है, क्योंकि देखिए गुरु उसके बाद वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएँगे, तो यहाँ पर शुक्र का आना हम मान सकते हैं कि कुछ हद तक आपको आपकी एजुकेशन, आपके संतान पक्ष, इन सब पर ज़्यादा फोकस करवाएगा और आपका कोई प्रेम संबंध बन सकता है इस समय। साथ ही साथ मेनली बात है धन की, लग्जरी की, तो धन का सबसे बड़ा फायदा हो सकता है यहाँ पर आप लोगों को। साथ ही साथ आप मेडिटेशन वगैरह या आध्यात्म की तरफ झुक रहे हैं तो आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा इससे। इसके अलावा शुक्र क्योंकि अपने ही घर को यहाँ से देखेंगे, अपने घर को देखने की वजह से कोई बड़ा आपके पास पैसा हाथ में आने के चांसेस हैं निश्चित रूप से। तो यहाँ पे आप इस प्रकार से प्लान कर सकते हो अपने आप को शुक्र के अकॉर्डिंग। अगर आप प्लान करना चाहो तो हो सकता है शुरुआत में जब शुक्र यहाँ मीन राशि में गोचर करें, थोड़ा बहुत मतभेद पार्टनर के साथ रहे, थोड़े बहुत इश्यूज आपकी मैरिड लाइफ में रहें, लेकिन शुक्र का पंचम में आना आपको काफी अच्छा फील करवाएगा। इसके बाद हम देखेंगे बुध को। बुध आपके सातवें और दसवें घर के स्वामी बनते हैं। बुध देखिए यहाँ पे मीन राशि में बुध का ट्रांजिट है और इस मंथ में लगभग ये वक्री भी रहने वाले हैं। तो वक्री होने की स्थिति में आपकी जो आपके करियर के लिए प्रॉपर डिसीजन मेकिंग है या अपने बिजनेस के लिए प्रॉपर डिसीजन मेकिंग है, उसको लेके आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है यहाँ पर। वैसे अगर देखा जाए तो वक्री बुध में आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल होंगे और आप उनमें से कौन सा ऑप्शन चुनेंगे कौन सा नहीं चुनेंगे, ये आपके लिए थोड़ी सी समस्या बन सकता है। तो ऐसे में प्रॉपर प्लानिंग करें, साथ ही साथ थोड़ा सा यहाँ तर्क वितर्क आप अपने फैमिली के सदस्यों के साथ कर सकते हैं कभी-कभी बुध के यहाँ होने की वजह से। तो यहाँ पे आपको पूर्णतया फोकस करके चलना पड़ेगा अपने जो आपका डोमेस्टिक लाइफ है, आपका जो प्रोफेशन है, उसको लेके कोई बड़ा डिसीजन लेना हो तो प्रॉपर प्लानिंग की जरूरत आपको यहाँ पड़ेगी। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ से अब हम आगे बढ़ जाते हैं और बात करते हैं चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा का गोचर भी इस मंथ में बेहद खास है। चंद्रमा आपके लगन में ही ट्रांजिट करेंगे इस मंथ के स्टार्टिंग में। देखिए लगन में इनका ट्रांजिट करना अगर आप आध्यात्म से जुड़े हैं, अकल्ट से जुड़े हैं तो काफी फायदा देगा। सेहत में थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है, साथ ही आपका सिक्स सेंस काफी बढ़ा हुआ रहेगा। चंद्रमा का उसके बाद में ट्रांजिट है सेकंड हाउस में होगा। सेकंड हाउस में लगभग इनका ट्रांजिट 3-4 तारीख के आसपास होगा। तो ऐसे में कोई बड़ा पैसा या धन हाथ में आने के चांसेस हैं। इस समय आपको कोई प्रॉपर्टी वगैरह में गेन हो सकता है। चंद्रमा क्योंकि आठवें भाव के स्वामी, आठवें भाव के स्वामी अपने से विपरीत ट्रांजिट कर रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव आपकी फैमिली लाइफ में भी आ सकता है। साथ ही साथ ये समय में आप अपनी फैमिली के साथ बेहतर तरीके से एंजॉय कर पाएंगे, तो एक अच्छी स्थिति हमें देखने को मिलेगी। उसके बाद चंद्रमा जा रहे हैं तीसरे भाव में। तीसरा भाव जहां मंगल और शनि ऑलरेडी स्थित होंगे, ऐसे में आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूजन उत्पन्न होगा, बहुत ज्यादा गुस्से में आप रहेंगे, तो थोड़ा सा अपने आप को मेंटेन करने की यहाँ कोशिश अवश्य करें। साथ ही तीसरे भाव में चंद्रमा का जाना ये दिखाता है कि कोई लंबी दूरी या छोटी दूरी की अचानक से यात्रा आप लोग इस समय कर सकते हो।
तो ये स्थिति बनेगी चंद्रमा के गोचर से। उसके बाद हम देखते हैं सबसे महत्वपूर्ण ट्रांजिट जो कि सूर्य का है। सूर्य आपके नाइन्थ लॉर्ड हैं और सूर्य आपके फोर्थ हाउस में ट्रांजिट कर रहे हैं और ये आपके फिफ्थ हाउस में भी ट्रांजिट करेंगे। तो फोर्थ और फिफ्थ दोनों ही भाव में इनका ट्रांजिट होगा। तो सूर्य नाइन्थ लॉर्ड होकर देखिए जब इस प्रकार से ट्रांजिट कर रहे हैं तो ऐसे में पिता के साथ बहुत ज़्यादा अनबन रह सकती है, परिवार के सदस्यों के साथ काफ़ी अनबन रह सकती है। इस समय आप थोड़ा ज़्यादा फोकस करेंगे अपनी डोमेस्टिक लाइफ पर, लेकिन आप अपनी डोमेस्टिक लाइफ की वजह से काफ़ी परेशान भी नजर आएंगे। सूर्य का इस प्रकार से ट्रांजिट कुछ हद तक आपको आपके कैरियर को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करेगा और आपको कैरियर से रिलेटेड डिसीजन लेने के लिए काफ़ी प्रेरित करेगा। ऐसे में थोड़ा सा आप यहाँ ये फील कर सकते हैं कि बॉस के साथ अच्छा नहीं बन रहा या आप जॉब चेंज करें या नहीं करें, तो इस कंफ्यूजन में आप रहेंगे तो आपको प्रॉपर डिसीजन मेकिंग की जरूरत पड़ेगी। और वैसे भी यहाँ बुध क्योंकि इस मंथ में वक्री रहने वाले हैं, तो आपका जो डिसीजन मेकिंग है थोड़ा सा यहाँ पर बिगड़ने के चांसेस हैं। हालांकि गुरु आपकी प्रॉपर प्लानिंग को यहाँ दिखा रहे हैं, फिर भी तो आप अगर कैरियर से रिलेटेड डिसीजन लेना चाहते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा इस मंथ में। इसके अलावा सूर्य जो है देखिए यहाँ पर शुक्र और बुध के साथ और Rahu के साथ हैं। ऐसे में पिता के स्वास्थ्य या घर परिवार में किसी और बुजुर्ग के स्वास्थ्य को लेकर दिक्कतें आ सकती हैं। आपने अगर कोई इलीगल काम करा हो तो आपके ऊपर कोई कार्यवाही हो सकती है। उसके बाद यहाँ से सूर्य प्रवेश करेंगे आपके पंचम भाव में। पंचम भाव में उच्च की स्थिति में आएंगे और गुरु और सूर्य दोनों की यहाँ युति बनेगी। ये समय में अगर आपको संतान उत्पत्ति होती है तो संतान आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी होगी। इसके अलावा सूर्य का गुरु के साथ युति करना आपको कोई ना कोई नया नॉलेज या कोई ना कोई ऐसी नई ज्ञान की बात सीखने का मौका मिलेगा। इस समय प्रॉपर प्लानिंग और अपने आप को बेहतर तरीके से जानने का मौका मिलेगा। यहाँ सूर्य क्योंकि नाइन्थ लॉर्ड है, नाइन्थ लॉर्ड होकर जब इस प्रकार की स्थिति में सूर्य आते हैं तो ऐसे में आपका पंचम भाव काफी एक्टिवेट हो जाएगा, संतान से रिलेटेड, आपकी खुद की एजुकेशन से रिलेटेड और जो भी मामले हैं जहां भी आप फंसे हुए हैं, आपको लग रहा है कि आप प्रॉपर कोई प्लानिंग नहीं कर पा रहे, कोई डिसीजन मेकिंग अच्छे से नहीं कर पा रहे, उन मामलों में आपको यहाँ सूर्य बेहतर तरीके से सपोर्ट करने वाले हैं। उसके बाद सूर्य देखेंगे यहाँ से लाभ स्थान को। लाभ स्थान को जब इस प्रकार से सूर्य देखते हैं तो आपको सबसे ज्यादा नेम फेम दिलाएंगे, प्रसिद्धि दिलाएंगे। आप में जो काबिलियत है लोगों को लीड करने की या लोगों को कोई अच्छी एडवाइस देने की, वो आपके अंदर ये डेवलप करेंगे। तो इस प्रकार से हम इस मंथ के गोचर को देख सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो परेशानी हमें आती है वो डोमेस्टिक लाइफ को लेकर इस मंथ में और कैरियर को लेकर महत्वपूर्ण रूप से आ सकती है। तो अब हम देखेंगे कौन-कौन से अच्छे और ख़राब दिन आप लोगों को इस मंथ में देखने को मिल सकते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम अच्छे दिनों की बात करेंगे तो धनु लगन वालों के लिए इस मंथ में एक, दो, नौ, दस, अठारह, उन्नीस, तेईस, चौबीस और अट्ठाईस और उनतीस, ये दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहने वाले हैं। अगर आपका कोई भी काम नहीं बन रहा जिसमें आपको बहुत ज़्यादा हार्डवर्क या मेहनत करनी पड़ रही है, आपको लग रहा है कि काम नहीं बनेगा, उन कामों को आप इन दिनों में प्लान करके चल सकते हो। इसके बाद हम देखेंगे कौन-कौन से खराब दिन आपके लिए इस मंथ में आने वाले हैं।
देखिए, चंद्रमा जब आपके सिक्स्थ हाउस में ट्रांजिट करेंगे टॉरस साइन में, तो 11 और 12 को ये आपकी डेली लाइफ के लिए स्थिति अच्छी नहीं है। 11 और 12 को आपको काफ़ी दिक्कतें हो सकती हैं, डेली लाइफ में काफ़ी कंफ्यूजन हो सकता है। साथ ही धन को लेकर कोई बड़ा फैसला आप लेने वाले हैं और आप उसमें गलती करेंगे। साथ ही किसी से कोई विवाद वगैरह हो सकता है, किसी के साथ पैसे का लेन देन कर रहे होते हैं तो इस समय काफ़ी अलर्ट रहें। तो इसके बाद चंद्रमा ट्रांजिट करेंगे कर्क राशि में। कर्क राशि में जहां इनका खुद का ही घर है, 15 से 17 तारीख तक ये जो स्थिति है 15 से 17 तक, इस समय आपको काफ़ी अलर्ट रहना पड़ेगा। धन संबंधी मामलों में कोई बड़ा परिवर्तन और प्रॉपर्टी संबंधी मामलों में कोई बड़ा परिवर्तन आपकी लाइफ में आ सकता है। इस समय आप थोड़ा सा परेशान रहेंगे, मानसिक रूप से आप में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन या डिफिकल्टी रहेगी। चंद्रमा का गोचर जब वृश्चिक में होगा 25, 26 और 27 को, ये समय आपके लिए सबसे ज़्यादा परेशानी वाला रहेगा। बार बार आपका मूड स्विंग होगा, आपसे कोई गलत डिसीजन, कोई गलत फैसला हो सकता है इस समय में। तो ये कुछ खराब दिन है आप लोगों के लिए। तो अब हम लगभग यहाँ पे पूरा डिस्कशन कर चुके हैं। फिलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।